अब आ जाते हैं ये कौन सा मेथड है पीफो ये होमवक में फिर से पहला कोश्चन आ गया नहीं वेटेड एवरेज मेथड है नहीं कोश्चन चार वेटेड ये तो करना बनता है मतलब एक इलिस्टेशन वन को लेते हुए इन्होंने काफी सारे कोश्चन बोला कर लीजिए आपका काम हो जाएगा शल ये वेटेड एवरेज भी करेंगे ये नियू है हमारे सीखने के लिए सर क्लोजिंग स्टॉक 3600 कैसे आया 3600 क्लोजिंग स्टॉक इन सभी को एड करके आ गया इन सभी को एड करके इन तीनों को जो बच गए लास्ट में ठीक है चलिए फॉर्मेट में कोई चेंजिस नहीं है चाहे कुश्चन कोई भी हो आ जाईए अब वो तो बहुत दूर चला गया ओके ले आए इसे इदर रखते हैं से ठीक है चलिए चलिए आपको कुश्चन दिख रहा है करें कुश्चन स्टार्ट तो इलिस्टेशन नमबर वन को बेस मानते हुए कह रहा है आपका वैसे है इलिस्टेशन नमबर फॉर वेटेड एवरेज चलिए करते जाओंगा आपको क्लियर हो जाएगा कहता है कैलकुलेट एंडिंग ऑफ इन्वेंट्री कैलकुलेट करना है सब्सक्राइब यहां पर कहता है एकस्प्लेइन देना एक जनवरी को एक एक को हमने हमारे पास क्याया कौन सा बैलेश है तो पहले तरह बिलकुल सेयár सेय이죠ी में सेया अब कितना बैलेंस है हजार यूनिट कि यानि इभी सजार हमने पर्चेस लिया फैब 10 को तो य्रिजान 40 यानि 922 को परचेस कर लिया है कितने परचेस किये 5 आप यहाँ कितने रुपए वाले 25 वाले तो कितने हो जाएंगे यहां यहां अब मेंन कैश देखना आप हमारे पांस जो स्टॉक हैना वेटेड में हजार तो पहले ही थे खरीद लिए कितने पांसो तो अब यहां पर अलग अलग लिखने की जुरतनी है सीधा पंदरा सो लिखेंगे पहला पॉइंट पहला पॉइंट देखे समझ में आया यानि पहले क्या करते थे अलग अलग यूनिट लिखते थे लेकिन वेटेड आइड करके निकलेगा तो रेट पता है कैसे निकलेगा इस केस में पहले वाला रेट निकालता हूं बाकी तो समझ में आ जाएगा बत्तिस अजार पांसो डिवाइड़ वाई पंदरा सो तो देखते हैं तो रेट आ गया 21.66 ठीक है तो इसमें कई बार ऐसा होगा दस प्रेंट्स को नहीं ले रहे आपर ठीक है फिर से कहता है थेरा मार्च को 400 युनिट खरीद लिया ठीक है सर थेरा मार्च को खरीदा परचेस कितने 400 कितने रुपए वाले 22 वाले तो ले तो कितने हो जाएंगे 8800 अब देखो अब हमारे पास 1500 पहले थे 400 और खरीदे कितने ह इतना हो गया सर बत्तिस पान सो प्लस में अठासी सो यानि एक तालिस तीन सो अब रेट इसको इससे डिवाइड कर दो रेट आ गया 21.7 ठीक है अब आपने 20 मार्च को बेच दिया है कोई टेंशन ही नहीं लेना कितने रुपए में बेचना 21.73 बेच दो इन्टू में 1200 यह आ गया 266 ठीक है न रुपए 10 रुपए 20 रुपए यहां तक कि 100 रुपए का कई वर फरक आ जाएगा यहां कितने बच गए 1200 निकली गए तो 700 बचे ना साथ सो 21.73 तो साथ सो इंटू में 21.73 अभी यहां पर एक समस्य आएगी कि आपका हम इसको ऐसा कर सकते हैं वैसे तो मेरा आगया 15211 आप यह भी लिख सकते हैं 15211 ठीक है लेकिन इन दोनों का जोड़ तो सेम तिरतिक तालिस तीन सो होना चाहिए जो बैठेगा ने क्यों पॉइंट की विज़े से या तो आप ऐसा कर तक तालिस तीन सो में से इतने निकल गए बागी बैलेंस यहां लिख दो ताकि आगे आप असानी हो जाए नहीं तो बाकि आप ऐसे भी कर दो तो कोई फरक नहीं पड़ेगा यहां तक बताएं यह क्लियर है 26 वाला यह हाँ बिल्कुल नहीं 1200 को 21.73 से मैंने यहां पर इन दोनों को मल्टिप्लाई किया है ठीक है चले आगे सर फिर से समान 500 बेच दिया है कब 6 अपरेल को 64 को इशू कर दिया है कितने 500 तो टैंशन ही नहीं लेना 21.73 से बिख जाएगा तो एक किस पॉइंट सेवन थरी यह अठारा सॉरी दस आट सो पैंसेट बाकी कितने बचके सर बाकी बचके 500 निकलने के बाद 200 एक किस पॉइंट सेवन थरी यह थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाता है लेकिन मेरा मानना है पिछले वाले से असान है इसमें ध्यान नहीं रखना कुछ भी आपको कि पहला कौन सा बिखेगा दूसरा कौन सा बिखेगा फिर किदा मही को आपने खरीदारी कर लि डिए कितने 400 सर बारह मई बारा चार को आपने फर्चेस कर लिए कितने 400 कितने रुपय यखने दस हजार तो आप देका जाए तो दोसु और चार सो हो गये टूटल किटने 600 और हमारा टूटल अमाउंट हो गया 10,000 प्लस में 43,46 यानि 14,346 और डिवाइड कर दें अगर 600 से तो रेट आया तेईस रुपए क्यानवे पैसे अब बारा मार्च के बाद 30 जुन को हमने क्या करा बेच दिया कब बेच दिया हमने 30 जुन को इसु कर दिया अगर हमने 30 जुन को बेच दिया है कितने बेच दिये हैं 30 जुन को 500 बेच दिया तो सिंपल सा बात है यह 500 किस रेट से जाएगा 23.191 यानि जो पहले वाला रेट होता है उसी से बेचना है 23.91 इंटू 500 यानि 11955 ठीक है अब बचे कितने 100 कितने 23.191 कितने हो गए 23.191 question पूछता है at the end आप closing inventory बताइए तो closing होगा sorry पहले बताइए cost of goods sold तो cost of goods sold क्या होगा cost of goods sold सहाब cost of goods sold तो हमें थोड़ा इधर रख लेना चाहिए इसको और हमें sales वाले का total दिखा देना है ना इस सभी का total कर देंगे तो 266 प्लस 10865 प्लस 11955 तो यह मेरे पास आ गया 48896 और अपनी किताब में आप देखेंगे तो फरक होगा पॉइंट की वज़े से और ज्यादा फरक नहीं होगा अब closing stock में तो भाई या closing stock तो एक ही अकिला है तो 2391 आ गया तो इसको हमें periodic से भी करना है और हमें perpetual से भी करना है तो perpetual से हो गया periodic भी करी लेते हैं जंजटी खतम करते हैं periodic कर गए ठीक है बताइए कोई डाउट क्या रहे बुक में आंसर देखिए कितने रुपए का फरक आ रहे है सर मुझे आज से रोल नंबर का message आया है उसने बार कोड नहीं आया फिर कैसे login करूं बार कोड बहुत बच्च यह तो लिंक आया हूँ है लिंक पे क्लिक करके उजाएगा ऐसा बतायर रहे है कि इसे अलग-अलग करके सीजी इस बता कर दो इक भार सी ऑंदीश में क्या होता है जो इसू वाले eight वाले का टॉटल होता है न देखो सी यूग जिस क्या होता है बेसिकली आप देखिए जो ईशू वाले का टोटल है यह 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 सब को टोटल करके स्योजियस निकलता है यह रहा और क्लोजिंग स्टोक क्या होता है लास्ट वाले सेक्षिन का टोटल कर दो वात नहीं हो रहा थोड़ा वेट कर लीजिये आ जाएगा और आपको फिर दुबारा हो जाएगा करीब वन वीक का और वेट करना होगा आपको सर सेल्स वाला ही टोटल क्यों किया कॉस्ट अफ गुड्स ओल्ड का मतलब ही होता है कि जो समान बेचा उसकी कॉस्टिंग कितनी है तो जो समान बेचा यह सारी कॉस्टिंग ही है इसलिए सेल्स वाले का टोटल हमने कर दिया है इसी को प्रियोडिक टर्म्स में करें करें इसी को प्रियोडिक में चलिए सेम कॉस्टिंग को लेके चलते हम कहां पे सर प्रियोडिक में तो सर प्रियोडिक में तो इसकी जरुरत नहीं है किसकी बात कर रहे हैं सर प्रियोडिक में इसकी जरुरत नहीं है चलिए देखते हैं प्रियोडिक प्रियोडिक बड़ा असान है और जनरल एक्जाम में पूछा नहीं जाता यह प्रियोडिक वाला अब आपको पता लग जाएगा क्यों नहीं पूछा जाता सबसे पहले हम क्या करेंगे जितने भी परचेस किये इक खटा लिख लेंगे सबसे पहले हम परचेस लिख लेंगे कि सारे परचेस को हम एक साथ लिख लेंगे टिट वाइस ठीक है फिर उसके बाद हम क्या करेंगे करपी लिखने के बाद एक साथ फिर बे च देगे और यहां पर लिख लेते हैं ए इसुट फिर लिख लेंगे नीचे बैल 충 your तो देखिए पर्चेस के अंदर हमारे पास ओपनिंग स्टॉक था कब था एक एक दो हजार नहीं बताया तो एक एक कितने थे हमारे पास हजार इंटू बीस तो यहां पर लिख लेते हैं क्वांटिटी रेट एंड टोटल ची कहा है कितने कितने का खरीदा हजार यूनिट पीस वाले चीक है हजार यूनिट बीस वाले कितने हो गए हैं इसके बाद फिर से खरीदा हमने कब 10 फरवरी 10 दो को कितने यूनिट खरीदे 500 यूनिट कितने वाले 25 वाले 12,500 फिर उसके बाद हमने क्या किया फिर से 13 मार्च को खरीद लिया कितने यूनिट 400 यूनिट कितने वाले 22 यानि 8800 फिर उसके बाद कब खरीदा हमने मार्च के बाद 12 माई को 12-5 को खरीदा कितने का खरीदा 400 कितने वाले 25 वाले यानि कितने हो गए 10,000 इन सभी को total करके एक एवरेज प्राइज निकाल लेंगे इन सभी को total करके एक एवरेज प्राइज निकाल लेंगे यानि 1000 प्लस 500 प्लस 400 प्लस 400 यानि टोटल टेइस सो यूनिट खरीद चुके हैं इस पूरे कोश्चन में कितने रुपए का 20,000 बारा पान सो 8800 और दस अजार यानि 51,300 का तो रेट आ जाएगा हमारा टेइस सो डिवाइड करके 22 रुपए तीस पैसे आ गए ठीक है 22 रुपए अब इशू जो किये हैं उसको लिख लेंगे इशू में क्या-क्या किये हैं कब-कब इशू किये हैं सर पहला इशू है 20 मार्च को 23 को कितने ही क्वांटिटी इशू किये हैं हमने 1200 उसके बाद फिर से हमने इशू किया है 6 अप्रेल को 6-4 को कितने क्वांटिटी इशू किये हैं सर 500 यानि 81 कर लेते हैं पहले हम ठीक है इसके बाद क्या कर रहा है 30 जून को 36 को कितने कितने 500 तो टोटल कितने हो गए सर 22 और सर 22 को इसी रेट पे बेच दो 81 49 थीक है बैलेंस जो भुच गया बैलेंस जो भुच गया वह कितने बचे सर 2800 में से 22 यानि 2230 ये हो पूछा गया end of inventory तो यह inventory हो गया हमारा क्या पर्चेस का कर रख है हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है आप मैंने तो यहां पर क्लियर बता दिया कैसे करना और ऐसा कोई इसका फॉर्मेट नहीं आप रफली भी कर सकते हैं इसका कोई फॉर्मेट होता नहीं है हाँ तो नीचे इसने डारेक्ट कर दिया न क्या फरक पड़ता है हमने एक फॉर्मेट के अंदर प्रॉपर कर दिया है और इसका कोई फॉर्मेट है नहीं यह लो इतना यह हो गया और यह थोड़ा और सजा दिया लो तीन पॉइंट हो गया यह अलग अलग कर सकते हैं अलग टुकड़ा यह अलग टुकड़ा यह अलग टुकड़ा यह ठीक है सर इसका कोई फॉर्मेट नहीं इसका कोई फॉर्मेट नहीं होता अगर फीफो भी होता तो हम सारे जोड लेते और फिर उसके हिसाब से इखटा कर लेते लेकिन फीफो में क्या होता हम ऐसे एवरेज वाला रेट नहीं निकालते हैं पहले ऐसे करके एक एक करके निकालते ज झाल झाल